आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello दोस्तों तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे जो हमारा अगला टॉपिक है फ्रॉम TURKISH TO PERSIAN। तो कैसे जो ट्रांजिशन आया लैंग्वेज से जो कि TURKISH थी, यानी कि जो मुग़ल्स की ज़बान थी, क्योंकि वो ख़ुद टर्क्स थे और तैमूर से उनका लिंक था, तो वो TURKISH से, और जैसे कि हमने पढ़ा कि जो बाबर थे, बाबर TURKISH बोलते थे और बाकी जो मंगोल्स थे उनका बहुत डिराइसिवली बात करते थे, वो काफ़ी प्राउड टर्क थे। तो ये ट्रांजिशन कैसे आया कि लैंग्वेज जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव लैंग्वेज ही TURKISH से PERSIAN हो गई। तो आइए हम इस बारे में पढ़ते हैं और इस वीडियो में इस हम इसी बारे में पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। तो हम क्या देखते हैं कि जो मुग़ल कोर्ट क्रॉनिकल्स थे, यानी कि मुग़ल के कोर्ट्स के लिखे हुए जो क्रॉनिकल्स थे, वो सब PERSIAN में लिखे हुए थे। और जो PERSIAN थी वो सुल्तानत पीरियड में, यानी कि जो सुल्तान थे दिल्ली के, उनके पीरियड में PERSIAN as a language of administration flourish कर रही थी और वो काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल में थी, क्योंकि पूरा एडमिनिस्ट्रेशन जो था और सारे ऑफिशियल ऑर्डर्स ये सब PERSIAN में ही पास होते थे और एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क सारा PERSIAN में होता था। और फिर ये वापस आई मुग़ल्स के टाइम में, पहले TURKISH थी, उसके बाद फिर PERSIAN हुई। आ, फिर जो लिटरेरी राइटिंग थी वो भी PERSIAN में शुरू हुई along with the in North Indian languages like Hindavi. और जो लिटरेरी राइटिंग्स का जो काम था वो भी PERSIAN में करना शुरू किया गया along with the North Indian variants of Hindavi, यानी कि नॉर्थ इंडियन जो लैंग्वेज थी उस वक्त, जो हिंदवी थी जिसको बोला जाता था नॉर्थ इंडिया में, उस ज़बान के साथ PERSIAN कोर्ट लैंग कोर्ट के अंदर जो भी लिटरेरी वर्क था वो होने लगा। और हिंदवी और जो उसके और वेरिएंट्स थे उनमें भी ये काम होने लगा। मुग़ल जो थे वो बाय ओरिजिन चख्ताई टर्क्स थे, यानी कि वो TURKISH थे और चख्ताई एक कबीला है, यानी एक क्लैन है TURKISH का। तो इस बात को मैं आपके लिए एक मिनट पहले हाईलाइट करके और इस टर्म को डिफाइन करने की कोशिश करता हूँ। तो चख्ताई का मतलब क्या होता है? तो चख्ताई जो थे वो वही क्लैन था, Chagatai Turks, a clan of Turkey. तो जो TURKISH लोग थे काफ़ी सारे क्लैंस में बटे हुए थे, कभी भी सिविलाइज्ड लोग नहीं थे। इनकी अगर आप हिस्ट्री देखें तो दे वर बेसिकली क्लैंस, काफ़ी सारे कबीले थे, उनमें डिवाइडेड थे। तैमूर जो थे, जो बाबर के फोर फादर थे, यानी कि एक और TURKISH किंग थे, वो भी इसी क्लैन को बिलोंग करते थे, यानी वो भी खुद एक चख्ताई टर्क थे। तो मुग़ल जो थे वो चख्ताई टर्क्स थे और TURKISH जो थी वो उनकी मदर टंग थी। और बाबर ने जो है वो पोइट्री और मेमोयर्स भी लिखे हैं इसी ज़बान में, इसी लैंग्वेज में। तो TURKISH जो है उसने इस्तेमाल करी और TURKISH में मेमोयर्स लिखे हैं बाबर ने।
और उसके बाद जब PERSIAN इंट्रोड्यूस हुई है मुग़ल की लीडिंग कोर्ट लैंग्वेज की तरह से, तो इसको करने का काम करा अकबर ने। तो अकबर के रेन के टाइम पर आ, ऐसा हुआ कि जो PERSIAN थी उसको लीडिंग कोर्ट लैंग्वेज मुग़ल के लिए बनाया गया, मुग़ल्स ने बनाया। तो इसकी वजह क्या हो सकती है? इसकी काफ़ी वजहें हो सकती हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे। आ, तो पहली वजह तो ये हो सकती है जो कल्चरल और इंटेलेक्चुअल कॉन्टैक्ट थे ईरान के साथ और सेंट्रल एशिया के साथ वो बढ़ रहे थे और उसमें इजाफा आ रहा था, वो बढ़ रहे थे और दोनों उसमें सेंट्रल एशिया में भी PERSIAN बोली जाती थी और PERSIAN डोमिनेंट लैंग्वेज थी। सफ़ाविद डायनेस्टी की वजह से वो PERSIAN बोलते थे, वो PERSIAN बाय ओरिजिन थे। और ईरान का तो एरिया पर्शिया ही कहलाता था, जो ईरान का ओल्ड नेम है वो, एक मिनट, इस बात को एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कभी काम आ सकता है। तो ओल्ड नेम ऑफ ईरान जो था वो पर्शिया था, जिसकी वजह से वो लैंग्वेज PERSIAN कहलाती है। तो ईरान की जो लैंग्वेज थी, मदर टंग थी ईरानीज़ की, वो PERSIAN थी, तो वो भी PERSIAN बोलते थे। तो क्योंकि इंटेलेक्चुअल कॉन्टैक्ट और कल्चरल कॉन्टैक्ट्स बढ़ रहे थे, तो एक वजह तो ये हो सकती है। उसके बाद जो ईरानियंस थे और जो सेंट्रल एशियन माइग्रेंट्स थे, वो कोर्ट में पोजीशन यानी कि एम्प्लॉयमेंट के लिए कोई जगह कोर्ट में, मुग़ल कोर्ट के बारे में उन्होंने सबने सुना था, उसमें पोजीशन हासिल करने के लिए आते थे। तो वो लोग उनकी वजह से भी हो सकता है कि एम्परर ने PERSIAN को जो लीडिंग कोर्ट लैंग्वेज है वो बनाया हो और उसको चूज़ किया हो as the main language of the court, Mughal courts. PERSIAN was elevated to language of empire, conferring power and prestige on those who had command on it. तो PERSIAN जो था, PERSIAN जो थी उसको एलिवेट किया गया, उसको एम्पायर की लैंग्वेज डिक्लेयर कर दिया गया, यानी कि जो official language of the empire थी वह PERSIAN हो गई। और उन लोगों को इज्जत और बहुत ज़्यादा पावर मिली जिन लोगों की PERSIAN के ऊपर कमांड थी। तो जो भी आदमी फ्लुएंटली PERSIAN बोल और लिख सकता था उसको बहुत ज़्यादा प्रेस्टीज मिली, उसको बहुत ज़्यादा शोहरत और दौलत मिली, उसे पोजीशन भी मिलती थी और उसको पावर भी मिलती थी। PERSIAN जो थी वो उसको किंग भी बोलता था ताकि लोग मोटिवेट हों और वो जो लोग हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा PERSIAN का इस्तेमाल करें। किंग की फैमिली भी बोलती थी, यानी कि जो रॉयल फैमिली थी वो भी PERSIAN का इस्तेमाल करती थी, और जो एलीट थे कोर्ट पे वो भी PERSIAN ही बोलते थे। तो PERSIAN का प्रमोशन करने के लिए जो किंग और फैमिली और जो एलीट थे कोर्ट पे, ये सब लोग जो हैं वो PERSIAN ज़बान में ही एक दूसरे से बातचीत करते थे, PERSIAN ही बोलते थे। It was also made the language of administration. तो PERSIAN जो थी इसको हर लेवल पे और हर स्तर पे इसको एडमिनिस्ट्रेशन की ज़बान बना दिया गया, और जो अकाउंट्स थे और जो क्लर्क्स थे इसकी वजह से इनको भी ये ज़बान सीखनी पड़ी, ये लैंग्वेज, ये भाषा सीखनी पड़ी, क्योंकि जो अकाउंट्स थे वो भी PERSIAN में ही मेंटेन होने लगे थे। और अब PERSIAN का आना इन सब लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, क्योंकि वही एक तरीका था जिससे ये अकाउंट अकाउंट्स मेंटेन कर सकते थे।
और जब PERSIAN के बारे में ये लिखा है कि जब PERSIAN डायरेक्टली भी यूज़ नहीं होती थी, यानी कि जब खाली PERSIAN में डायरेक्टली बात नहीं भी हो रही होती थी, तब भी PERSIAN प्रोवर्ब्स यानी कि मुहावरे और PERSIAN सेइंग्स यानी कहावतें, ये इडियम्स, ये सब इस्तेमाल होता था। तो उसकी जो वोकेबलरी थी वो इस्तेमाल होती थी। तो हमें सबूत मिलता है कि ऑफिशियल रिकॉर्ड्स में जो राजस्थानी और मराठी में लिखे गए उन तक में PERSIAN प्रोवर्ब्स का और वोकेबलरी का इस्तेमाल है। यहाँ तक कि तमिल रिकॉर्ड्स में भी PERSIAN का इस्तेमाल दिखता है। उसके बाद दोस्तों क्या हुआ कि एक नई लैंग्वेज उर्दू, उसने शेप लिया, उसने जन्म लिया इंटरेक्शन से PERSIAN और हिंदवी के। जो PERSIAN और हिंदवी को लोगों ने मिला के इस्तेमाल करा, तो PERSIAN के कुछ टर्म हिंदवी में आ गए और उससे एक नई लैंग्वेज सामने आई उभर के, जिसको हम आज उर्दू कहते हैं। तो मुग़ल क्रॉनिकल जो कि जैसे अकबरनामा है, ये तो PERSIAN में लिखे हैं, बाबरनामा है वो PERSIAN में ट्रांसलेट किया गया TURKISH से, और जो संस्कृत टेक्स्ट हैं जैसे कि महाभारत और रामायण, इनका भी ट्रांसलेशन किया गया। तो PERSIAN को क्योंकि प्रमोशन चल रहा था और अकबर के ज़माने में ये इंट्रोड्यूस हुआ था, तो अकबर ने अकबरनामा तो कमीशन ही PERSIAN में करवाया, यानी कि वो PERSIAN में ही लिखा गया, फ़ारसी में ही लिखा गया। और बाबरनामा जो कि TURKISH में लिखा था, क्योंकि जो मुग़ल की ओरिजिनल मदर टंग थी वो TURKISH थी, तो उसको भी ट्रांसलेट किया गया TURKISH से PERSIAN में। और ट्रांसलेशन ऑफ संस्कृत टेक्स्ट यानी कि जो महाभारत और रामायण की जैसे जो संस्कृत में लिखे गए ग्रंथ थे, जो टेक्स्ट थे, उनको भी मुग़ल एम्पायर्स ने ट्रांसलेट करवाया PERSIAN में, फ़ारसी में। महाभारत जो है उसको रज़म, रज़मनामा के नाम से PERSIAN में ट्रांसलेट करवाया गया, रज़मनामा जिसका नाम है द बुक ऑफ वॉर्स। उसके बाद हम देखते हैं the making of the manuscripts. तो ये मैन्यूस्क्रिप्ट्स कैसे बनते थे, अब हम इस बारे में बात करेंगे। तो ये जो बुक थी मुग़ल इंडिया में, ये सब मैन्यूस्क्रिप्ट्स थी। मैन्यूस्क्रिप्ट्स एक टर्म है जिसका मतलब होता है हैंड रिटन या हाथों से लिखा हुआ। इस टर्म को हम आपके लिए डिफाइन कर देते हैं यहाँ पे, मैन्यूस्क्रिप्ट हैंड रिटन। तो मैन्यूस्क्रिप्ट का मतलब हो गया जो हस्तलिखित हो, यानी कि हाथों से लिखा हुआ हो, उसको हम हैंड रिटन कहते हैं। तो जितनी भी बुक जो है वो मुग़ल इंडिया में प्रोड्यूस हुई, उस वक्त पे प्रिंटिंग प्रेस या टाइपिंग जैसी कोई फैसिलिटी नहीं थी, जिसकी वजह से वो किताबें सब हाथों से ही लिखी गई। वो जितने भी क्रॉनिकल्स वगैरह थे, ये सब हाथों से ही लिखे गए हैं। तो इनका प्रोडक्शन जो था वो हमारा इस वक्त इस टॉपिक में, इस वीडियो में हम कंसर्न हैं उससे, और हम उसी के बारे में पढ़ेंगे। तो जो मैन्यूस्क्रिप्ट थी ये कैसे प्रोड्यूस होती थी, तो मैन्यूस्क्रिप्ट जो थी वो प्रोड्यूस होती थी इम्पीरियल किताब खाने में, यानी कि जो इम्पीरियल लाइब्रेरी थी, जो कि एक्चुअली में लाइब्रेरी नहीं थी मगर उसका नाम किताब खाना था, और किताब खाने का ट्रांसलेशन जो है वो लाइब्रेरी है। जो आ, वो जो था वो असलियत में एक स्क्रिप्टोरियम था, जहाँ पर स्क्रिप्ट्स वगैरह लिखी जाती है और उनका कंपाइलेशन होके और वो एक किताब की फॉर्म में, एक बुक की फॉर्म में आती हैं। वो एक स्क्रिप्टोरियम था। और कई लोग जो थे वो इन मैन्यूस्क्रिप्ट्स की बनने में लगते थे और वो कई अलग अलग तरीके के डिफरेंट टास्क्स करते थे, परफॉर्म करते थे, जिसके बाद एक मैन्यूस्क्रिप्ट तैयार हो पाती थी। तो सबसे पहले तो ज़रूरत पड़ती थी पेपर मेकर्स की। तो ये पेपर मेकर्स क्या करते थे, ये पेपर बनाते थे और पेपर प्रोड्यूस करते थे। और ये पेपर जो प्रोड्यूस होता था, इस पेपर का ज़रूरी, ये इसलिए ज़रूरी था क्योंकि जो ये जो पेपर था टू राइट the manuscripts, तो ये पेपर तो इसलिए ज़रूरी था ताकि इनके ऊपर मैन्यूस्क्रिप्ट्स लिखी जा सकें। और उसके बाद आते थे कैलीग्राफर्स और स्क्राइब्स। तो कैलीग्राफर्स और स्क्राइब्स का क्या काम था? कैलीग्राफर्स और स्क्राइब्स जो थे वो टेक्स्ट को कॉपी करते थे, यानी कि जैसे एक कॉपी जो है वो तो ओरिजिनल ऑथर ने लिख दी, मगर अब उसको और ख़ूबसूरत और ज़्यादा अट्रैक्टिव और ल्यूक्रेटिव तरीके से लिखने का काम जो था वो इन कैलीग्राफर्स का और स्क्राइब्स का था। उसके बाद गिल्डर्स होते थे जो कि पेपर को इल्यूमिनेट करते थे, और उसके बाद आते थे पेंटर्स। पेंटर्स जो टेक्स्ट समझा रहा है उस सीन को हमेशा इलस्ट्रेट करने की कोशिश करते थे बाय ड्राइंग द सीन, उस सीन को बनाकर उसको इलस्ट्रेट यानी उसे समझाने की कोशिश करते थे बाय एग्जाम्पल की फॉर्म फॉर्म में कि जो लिखा है उसका क्या मतलब हो सकता है, वो नज़र, वो जो सीन है वो किस तरीके का दिखने में होगा। आखिर में दोस्तों ज़रूरत पड़ती थी बुक बाइंडर्स की। तो ये जो बुक बाइंडर्स थे ये इंडिविजुअल फोलियो सेट करते थे और उनको एक कवर में, ये जो इंडिविजुअल फोलियोज थे इनको जमा करके, इन्हें कलेक्ट करके, इनको सेट करके एक कवर में रख देते थे, जिसके बाद एक पूरी बुक तैयार हो जाती थी और एक मैन्यूस्क्रिप्ट हमारे पास रेडी मिल जाती थी। और ये जो फिनिश्ड मैन्यूस्क्रिप्ट थी ये एक बहुत ही कीमती इसको आइटम की तरह देखा जाता था। ये जो कुछ कुछ इनमें से मैन्यूस्क्रिप्ट जो थी इसकी वजह से बहुत ज़्यादा जिनको रिकॉग्निशन मिला और पेंटर्स और कैलीग्राफर्स का जो है वो स्टेटस इनकी वजह से बहुत ज़्यादा बढ़ गया। तो क्योंकि दोस्तों ये जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स थी फिनिश्ड, इनको एक कीमती आइटम माना जाता था या फिर एक कीमती चीज़ मानी जाती थी, इसी वजह से जो इनके बनाने वाले थे यानी कि जो पेंटर्स थे, जो स्क्राइब्स थे, जो आ, और जो गिल्डर्स थे, ये सब लोग जो थे या फिर कैलीग्राफर्स थे, इनको रिकॉग्निशन मिलता था क्योंकि ये जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स थी एक प्रेशियस आइटम था और सबसे ज़्यादा कैलीग्राफर्स और पेंटर्स को जो है वो रिकॉग्निशन मिलता था, उनका हमेशा ज़्यादातर सोशल स्टेटस हाई होता था। कैलीग्राफी जो थी वो एक बहुत इंपॉर्टेंट स्किल माना जाता था और नस्तलिक जो था वो अकबर का फेवरेट फॉर्म ऑफ कैलीग्राफी थी।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।